Hello students, how are you? I hope that all are good and enjoying at your homes and following the lockdown. और साथ में सभी बहुत अच्छे से पढ़ाई भी कर रहे होंगे। स्टूडेंट्स, आज हम अपना Metals And Non Metals का थर्ड लेक्चर शुरू करने जा रहे हैं। अगर किसी ने अभी तक फर्स्ट टू लेक्चर्स नहीं देखे हैं, नहीं आपने नोट्स बनाए हैं, तो प्लीज़ पहले दोनों लेक्चर्स को देखें और उनके नोट्स प्रिपेयर करें बहुत अच्छे से, ठीक है। उसके बाद ही आप ये थर्ड लेक्चर देखें, तभी आपको बहुत अच्छे से समझ आएगा। और मैं कहना चाहूँगा आपसे कि जिसने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि इसके बाद आपको फिजिक्स, बायोलॉजी कंप्लीट सिलेबस यहाँ पे मिलेगा, ठीक है स्टूडेंट्स। तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर दो। शुरू करते हैं आज का लेक्चर। तो स्टूडेंट्स, आज का ये लेक्चर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एक ना एक क्वेश्चन आपको बोर्ड एग्जाम में यहाँ से ज़रूर मिलने वाला है, ठीक है। तो देखते हैं लेक्चर थ्री। आज हम बात करते हैं Metal Oxides की, ठीक है, या फिर बोल सकते हैं कि केमिकल प्रॉपर्टीज़ मेटल्स की। Metal Oxides का कैसा नेचर होता है, कैसे रिएक्शन करते हैं, ये सब हम आज देखते हैं, ठीक है। सबसे पहले बात करते हैं मेटल ऑक्साइड। तो मेटल जब भी कंबाइन होता है ऑक्सीजन के साथ तो वो क्या बनाता है, अपने ऑक्साइड्स बनाता है, ठीक है। तो देखते हैं chemical properties. Metal oxides are basic in nature. कैसे होते हैं? नेचर में बेसिक होते हैं, ठीक है। अब हमें पता था कि बेसिक, बेसिक क्या करते हैं, बेसिस क्या करते हैं, बेसिस क्या करते हैं। अगर हम उनको लिटमस सॉल्यूशन के साथ रिएक्शन कराते हैं, लिटमस सॉल्यूशन में उनको डालते हैं, तो वो क्या करते हैं, रेड से उसका कलर ब्लू में कर देते हैं। तो याद रखना क्या हमने पढ़ा, Metal Oxides कैसे होते हैं, बेसिक होते हैं, और वो लिटमस का कलर कैसा कर देंगे, रेड से ब्लू कर देंगे, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं reaction of metal oxides with water. अगर हम उसकी रिएक्शन वाटर के साथ कराते हैं तो क्या होगा, तो most of the metal oxides are insoluble in water. कैसे होते हैं, इनसॉल्युबल होते हैं, सॉल्युबल नहीं होते। Alkali metal oxides are soluble in water, whereas जो एल्कली Metal Oxides होते हैं वो कैसे होते हैं, वाटर सॉल्युबल होते हैं। Alkali metal oxides give strong base when dissolve in water. Alkali metal oxides को जब हम वाटर में डिसॉल्व करते हैं तो वहाँ से हमें एक स्ट्रॉन्ग बेस मिलता है, याद रखना। एल्कली Metal Oxides की जब हम को वाटर में डिसॉल्व करते हैं तो वहाँ से हमें स्ट्रॉन्ग बेस मिलता है। नेक्स्ट देखते हैं reaction of sodium oxide with water. Sodium oxide जब रिएक्शन करता है वाटर के साथ तो क्या होगा, sodium oxides give sodium hydroxide. क्या बनाएगा, सोडियम हाइड्रोक्साइड बनाएगा जब वाटर के साथ रिएक्ट करता है। देखें रिएक्शन, ये क्या है, सोडियम ऑक्साइड यानी मेटल का ऑक्साइड, और हमने किसके वाटर के साथ रिएक्शन कराई है तो देखें क्या बना है, एक स्ट्रॉन्ग बेस बना है। क्या बना है, NaOH, ठीक है।
आगे देखते हैं रिएक्शन ऑफ पोटेशियम ऑक्साइड। ऐसे ही अगर जो पोटेशियम ऑक्साइड की देखते हैं तो पोटेशियम क्या है, एक मेटल है, मेटल का ऑक्साइड की रिएक्शन हम वाटर के साथ करा रहे हैं। अभी हमने देखा था क्या बनेगा, बेसिक सॉल्यूशन बनेगा, ठीक है, और बेस भी कैसा बनेगा, स्ट्रॉन्ग बनेगा। तो देखते हैं रिएक्शन, हमने लिया पोटेशियम ऑक्साइड यानी के टू ओ प्लस वाटर के साथ उसकी रिएक्शन कराई तो क्या बन रहा है, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है, ये भी क्या होता है, एक स्ट्रॉन्ग बेस। नेक्स्ट हम बात करते हैं reaction of zinc oxide and aluminium oxide. Zinc oxide और एल्यूमिनियम ऑक्साइड बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट्स ये, ठीक है। देखते हैं एल्यूमिनियम ऑक्साइड और जिंक ऑक्साइड इनसॉल्युबल होते हैं वाटर में, वाटर पर ये सॉल्युबल नहीं होते, जबकि aluminium oxide and zinc oxide are amphoteric in nature. कैसे होते हैं एम्फोटेरिक, नोट कर लीजिए, याद रखना इस वर्ड को, एम्फोटेरिक। एम्फोटेरिक क्या होता है, एम्फोटेरिक वो सब्सटेंस होता है जो acidic as well as basic character दोनों शो करता है, उसको हम क्या बोलते हैं, एम्फोटेरिक बोलते हैं, ठीक है। मैंने लिखा भी है, देखें, an amphoteric substance shows both acidic as well as basic characters. It reacts with base like acid. जब ये बेस के साथ रिएक्शन करता है तो एक एसिड की तरह बिहेव करता है, और जब बेस के साथ रिएक्शन करेगा तो एसिड की तरह बिहेव करेगा, और एसिड के साथ रिएक्शन करेगा तो बेस की तरह बिहेव करेगा, ठीक है। देखते हैं रिएक्शंस नीचे इसकी। जिंक ऑक्साइड हमने लिया, जिंक ऑक्साइड जब रिएक्शन करेगा सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ, ठीक है, अभी देखें हमने ऊपर देखा था जिंक ऑक्साइड, जिंक ऑक्साइड अगर जो हम हाइड्रो सोडियम हाइड्रोक्साइड क्या होता है, बेस, बेस के साथ रिएक्शन कराएंगे तो ये किसकी तरह बिहेव करेगा, एक एसिड की तरह बिहेव करेगा। तो when zinc oxide reacts with sodium hydroxide it behaves like an acid, एक एसिड की तरह बिहेव करेगा। In this reaction sodium zincate and water are formed. क्या बनेंगे, सोडियम जिंकेट बन रहा है और वाटर बन रहा है। देखें रिएक्शन नीचे, Z N O zinc oxide है प्लस N A O H base के साथ रिएक्शन कराई तो एज अ एसिड बिहेव करेगा तो क्या बनाएगा, सॉल्ट प्लस वाटर। सॉल्ट कौन सा बन रहा है यहाँ पे, सोडियम जिंकेट, याद रखना N A two Z N O two क्या होता है, सोडियम जिंकेट, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं zinc oxide. Zinc oxide behaves like a base when reacts with acid. जब एसिड के साथ रिएक्शन कर, कराएंगे इसकी किसी तो ये बेस की तरह बिहेव करेगा। अभी हमने बेस के साथ रिएक्शन कराई तो एसिड के साथ बिहेव कर रहा था। देखें zinc oxide gives zinc chloride and water on reaction with sodium with hydrochloric acid. जब हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ रिएक्शन कराते हैं तो देखें Z N O plus two H C L, H C L क्या है, एक एसिड है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड, इसके साथ हमने रिएक्शन कराई तो भी क्या बन रहा है, सॉल्ट प्लस वाटर। मगर अब यहाँ पे जेड एन ओ किसकी, एक बेस की तरह बिहेव कर रहा है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, ऐसे ही एल्यूमिनियम ऑक्साइड का भी बिल्कुल सेम यही फंडा है, और एल्यूमिनियम ऑक्साइड भी एक बेस की तरह बिहेव करता है जब एसिड के साथ रिएक्शन कराएंगे किसी, या फिर सो एल्यूमिनियम ऑक्साइड एक एसिड की तरह बिहेव करेगा जब बेस के साथ रिएक्शन कराएंगे। तो देखें नीचे आपको रिएक्शंस दिए गए हैं। एल्यूमिनियम ऑक्साइड की रिएक्शन हमने बेस के साथ कराई तो यहाँ पे एक एसिड की तरह बिहेव करेगा और क्या बना रहा है, N A A L O two, ठीक है, और वाटर इसके साथ बाहर निकल रहा है।
नेक्स्ट देखें, aluminium oxide gives aluminium chloride along with water. तो यहाँ पे क्या दे रहा है, एल्यूमिनियम क्लोराइड दे रहा है और वाटर निकल रहा है। नेक्स्ट देखें, जब इसकी रिएक्शन हम हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ कराते हैं तो HCl के साथ रिएक्शन कराते हैं तो क्या बन रहा है, A L C L three plus H two O, क्या बन रहा है, एल्यूमिनियम क्लोराइड बन रहा है, ठीक है। तो यहाँ से एक Reactivity Series देखते हैं अब हम मेटल्स की कि किस तरह से कौन सा मेटल ज़्यादा रिएक्टिव होता है, कौन सा लेस रिएक्टिव होता है, उसका क्या यूज़ होता है, वो अभी हम देखने वाले हैं आज इसी लेक्चर में। The order of intensity of reactivity of metal is known as reactivity series. किस तरह से मेटल रिएक्ट करते हैं, कौन ज़्यादा रिएक्टिव है, कौन कम रिएक्टिव है, जिससे हमें ये पता लगता है वही हमारी क्या कहलाती है, Reactivity Series कहलाती है। Reactivity of elements decreases on moving from top to bottom in the given reactivity series. जो आपको Reactivity Series दी गई है, टॉप टू बॉटम कहें या लेफ्ट टू राइट कहें, तो रिएक्टिविटी क्या होती है, घटती चली जाती है। देखें आपको ये Reactivity Series दी गई है, सबसे ज़्यादा रिएक्टिव लेफ्ट साइड में लिखा है, सबसे कम रिएक्टिव राइट साइड में लिखा है। तो potassium, sodium, calcium, magnesium, aluminium, zinc, iron, lead, hydrogen, copper, mercury, silver और गोल्ड, इस, इस फॉर्म में ये लिखे हुए हैं। आपको ऐसे ही लिख लेने हैं और आपको याद भी रखने हैं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। अभी पता लग जाएगा आपको कैसे इंपॉर्टेंट है। एक बार आप इसको रिवाइज करें, याद रखें, जैसे भी आप याद कर सकते हैं इसको वैसे याद करें, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं reaction of metals with solution of other metals, metal salts. Metal salts के साथ कैसे रिएक्शन करते हैं। Reaction of metals with the solution of other metal salt is displacement reaction. कैसी रिएक्शन होती है ये? डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन होती है। In this reaction more reactive metals displaces the less reactive metal. देखें, यही मैं आपसे बता रहा था अभी, जहाँ पे आपको इस Reactivity Series की हेल्प लेनी पड़ेगी। ये क्या कह रहा है कि जो मोर रिएक्टिव मेटल है वो लेस रिएक्टिव मेटल को उसके सॉल्ट से क्या कर देता है, रिप्लेस कर दे, डिस्प्लेस कर देता है। तो अगर आपको Reactivity Series पता होगा कि कौन ज़्यादा रिएक्टिव है कौन कम रिएक्टिव है तो आप कर सकते हैं, अदरवाइज आप नहीं कर पाएंगे। देखें कैसे होगी रिएक्शन। मेटल ए होगा, उस, उसकी रिएक्शन हम किसी बी सॉल्ट के मेटल के साथ कराएं, बी मेटल के सॉल्ट के साथ कराएंगे तो ए मेटल का सॉल्ट बनेगा और बी को वो क्या कर देगा, वहाँ से डिस्प्लेस कर देगा। तो देखते हैं एग्जाम्पल आयरन और कॉपर सल्फेट का। देखें आयरन की रिएक्शन कॉपर सल्फेट के साथ, हमें पता है आयरन क्या है, ज़्यादा रिएक्टिव है। देखें एक बार Reactivity Series में देखते हैं। देखें Reactivity Series में आयरन एफ ई ये लिखा है पहले, जिंक के बाद देखें यहाँ पे आयरन लिखा है और सी यू उसके बाद में लिखा हुआ है, ठीक है। तो इसका मतलब सी you come reactive है, आयरन ज़्यादा रिएक्टिव है, तो आयरन सी यू को डिस्प्लेस कर सकता है। तो देखें आयरन ने यहाँ से सी यू को डिस्प्लेस किया और क्या बना लिया, F E S O four, ठीक है, सी यू को डिस्प्लेस कर दिया। इसी तरह से नीचे देखें, एल्यूमिनियम भी कॉपर से ज़्यादा रिएक्टिव है तो एल्यूमिनियम भी कॉपर को डिस्प्लेस कर सकता है, जिंक भी ज़्यादा रिएक्टिव है तो जिंक भी इसको डिस्प्लेस कर सकता है, ठीक है। तो ये बहुत ही ईजी है क्योंकि क्या है, ये ज़्यादा रिएक्टिव थे तो इन्होंने अपने लेस रिएक्टिव को उसके सॉल्ट में से डिस्प्लेस कर दिया है। अब नीचे देखें ऐसे ही, When copper is dipped in the solution of silver nitrate, it displaces silver and forms copper nitrate. देखें रिएक्शन आपको नीचे दिखी है, कॉपर सिल्वर को, सिल्वर को हमने देखा था लास्ट में लिखा था सिल्वर, नोबल मेटल्स होते हैं ये, तो नोबल मेटल को कॉपर ने इजीली डिस्प्लेस कर दिया और खुद का सॉल्ट बना लिया, ठीक है। देखिए नीचे लिखा है, in this reaction copper is more reactive than silver and hence displaces silver from silver nitrate solution, no problem. Silver metal does not react with copper sulphate, मगर अगर ये उल्टा हो जाए, अगर हम सिल्वर मेटल की रिएक्शन कॉपर सल्फेट के साथ कराएँ तो ऐसा नहीं होगा, ये इसको डिस्प्लेस नहीं कर सकता। क्यों नहीं कर सकता? Because Reactivity Series में अभी हमने देखा एजी कहाँ आता है, बाद में आता है कॉपर से, तो ये क्या है, उससे लेस रिएक्टिव है, इसलिए कोई भी रिएक्शन नहीं होने वाली है, it will be no reaction. इसी तरह से नीचे देखते हैं, when gold is dipped in the solution of copper sulphate, आप गोल्ड की रिएक्शन अगर कॉपर सल्फेट के साथ कराएँगे तो भी क्या होगा, कोई रिएक्शन नहीं होगी, क्योंकि गोल्ड क्या है, कॉपर से लेस रिएक्टिव है। नेक्स्ट देखते हैं ऐसे ही एल्यूमिनियम और नाइट्रेट और कॉपर की रिएक्शन आप कराओगे तो भी यहाँ पे रिएक्शन नहीं होगी। क्यों नहीं होगी? क्योंकि ये भी क्या है, उससे लेस रिएक्टिव है। ठीक है स्टूडेंट्स, I hope आपको ये सभी चीज़ें समझ में आई होंगी। आप Reactivity Series को बहुत अच्छे से पढ़ेंगे, ठीक है, पढ़ने के बाद इसका रिवीजन करेंगे। जिसने दो लेक्चर्स अच्छे से नहीं की है पहले वाले, वो दो ले-, दोनों लेक्चर्स बहुत अच्छे से करें। यहाँ से क्वेश्चंस हंड्रेड परसेंट आपके बोर्ड में, बोर्ड एग्जाम में आने वाले हैं, तो प्लीज़ आप पढ़ें। और आगे फिजिक्स और बायोलॉजी की क्लासेस भी होंगी, पूरा कंप्लीट सॉल्यूशन आपको कंप्लीट सिलेबस यहाँ पे मिलेगा। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें जिसने अभी तक नहीं किया है, और अपने नोट्स बहुत अच्छे से प्रिपेयर कर, करते रहें। ऐसे नोट्स आपको कहीं नहीं मिलेंगे, कुछ भी यहाँ से बाहर बोर्ड एग्ज़ाम से नहीं जाने वाला है। और किसी को कुछ भी प्रॉब्लम है तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं, ठीक है। That's all for today students, thank you.